नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से आपके अपने channel Sanjeev Sharma video log में। आज की वीडियो जो है एक बहुत अच्छे टॉपिक पे रहने वाली है कि बहुत लोगों का एक कंसर्न रहा है कि सब हमारी गाड़ी की जो माइलेज है वो बहुत कम आ रही है, ग्यारह आ रही है, कोई कहता है बारह आ रही है। तो कुछ ऐसी बातें हैं जो देखिए कोई बहुत बड़ी बातें तो नहीं है, लेकिन कुछ छोटी छोटी सी जो बातें हैं, अगर हम उनको मद्देनजर रखते हुए उस चीज़ को हम करें तो मैं ये मानता हूँ कि हाँ, उससे दो चीज़ें का एडवांटेज आपको मिलेगा। एक तो आपकी गाड़ी की माइलेज बढ़ेगी बढ़ेगी, दूसरा आपकी गाड़ी की जो लाइफ है, इंजन लाइफ है और बाकी चीज़ों की जो भी पार्ट्स की भी लाइफ है वो बढ़ेंगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरा सभी लोगों को हाथ जोड़ के राधे राधे और एक ही दरख्वास्त करूंगा कि सब आप कमेंट में राधे राधे लिखते रहिएगा। एक छोटी सी दरख्वास्त है आप लोगों से कि हमने एक नया चैनल शुरू किया है, नाम है अर्न एंड ग्रो, जिसका आपको लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज की दोस्तों वीडियो। सबसे पहले मैं आपको आपको ये बात बता दूं कि गाड़ी की माइलेज अगर आप चाहते हैं, देखो दो चीज़ें होती हैं कि हम गाड़ी को कैसे हैंडल करते हैं। आप अगर अपनी गाड़ी को हैंडल बहुत प्यार से करते हैं, छोटी-छोटी चीज़ों का आप ख्याल रखते हैं, तो आपकी गाड़ी की माइलेज जो है वो आएगी आएगी। ऐसा नहीं हो सकता कि गाड़ी की माइलेज नहीं आए। जिन लोगों ने भी brezza नहीं ली है या जो भी गाड़ी नहीं लेते हैं, तो पहले 500-600 किलोमीटर में हो सकता है कि गाड़ी की एवरेज जो है वो जितनी आप हम एक्सपेक्ट करके लेते हैं उतनी नहीं आए, लेकिन उसके बाद वो एवरेज आनी शुरू हो जाएगी। दूसरी इस चीज़ का आपने खास तौर पे ध्यान रखना है, हम जब भी गाड़ी चलाते हैं तो एक नियम बनाएं कि अपनी गाड़ी के जो टायर के प्रेशर्स हैं, मतलब जितनी भी उसमें हवा है, आप उसका खास तौर पे ख्याल रखें। होता क्या है कि हमने एक बार हवा डलवाई और उसमें क्या होता है कि हवा जो है हम रेगुलर इंटरवल्स पे चेक नहीं कराते, और जब भी गाड़ी के टायर्स में प्रेशर कम होगा तो गाड़ी जब चलेगी तो उसको लोड थोड़ा सा ज़्यादा लेना पड़ेगा, बिकॉज वो स्मूथली जो है वो फ्रिक्शन नहीं होगा, गाड़ी को थोड़ा जोर ज़्यादा लगाना पड़ेगा अगर गाड़ी के जो टायर्स हैं उसमें हवा का प्रेशर जो है वो कम होगा, तो उससे आपकी गाड़ी की जो माइलेज है उसमें आपका जो फ़र्क जो है वो पड़ता ही पड़ता है। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा कि देखिए सब, अब जो टेम्परेचर है वो काफ़ी जो है वो नीचे आ चुका है, 12, 13, 14 के रेंज में जो है वो टेम्परेचर आ चुका है। आप एक चीज़ का खास तौर पे ध्यान रखिएगा कि जब भी गर्मियाँ होती हैं तो गर्मियों में क्या होता है कि बिकॉज वो प्रेशर जो होता है वो टायर्स में जब गाड़ी चलती है तो प्रेशर बढ़ना शुरू हो जाता है। तो अगर आप गर्मियों में हर 15 या 20 दिन बाद हवा चेक कराएंगे तो हवा इतनी कम नहीं होती, बिकॉज उसमें ऑटोमेटिकली क्या होता है, जब गाड़ी में फ्रिक्शंस होते हैं तो टायर में जो हवा जो है मेंटेन रहती है। गर्मियों में बल्कि आप चेक कीजिएगा, अगर आपने तैंतीस हवा डलवाई है तो हवा बढ़ भी जाती है कई बार।
लेकिन जब सर्दियाँ आती हैं तो सर्दियों में ये प्रॉब्लम आती है कि जो टायर की हवा है वो एज़ कंपेयर टू जो अगर हम मैं इसको गर्मियों से कंपेयर करूँ तो उसके मुकाबले जल्दी जो है वो घटती है। तो जिन लोगों के पास भी गाड़ी है वो अपनी गाड़ी का एक नियम बना लें, एक सिस्टम बना लें कि जब भी पेट्रोल डलवाने जाएँ तब अपनी गाड़ी में हवा का प्रेशर आप चेक करा लीजिए। दूसरा, एक हफ्ते में संडे रख लीजिए या कोई भी एक दिन फिक्स कर लीजिए कि मुझे गाड़ी का जो प्रेशर जो है वो टायर का वो चेक कराना है, ताकि गाड़ी उसमें दो एडवांटेजेस आपकी रहेंगी। एक तो आपकी गाड़ी की माइलेज बढ़ेगी, दूसरा आपकी गाड़ी की जो टायर्स की लाइफ है वो भी जो है वो एज़ कंपेयर टू अगर हम केयर करेंगे तो वो बढ़ेगी। साहब दूसरी बात अगर हम करें तो दूसरी बात इसमें आप इस चीज़ का खासतौर पे ध्यान रखिएगा कि अननेसेसरी जो हम गाड़ी पे लोड बढ़ाते हैं, कोई चीज़ें रखी पड़ी रहती हैं गाड़ी में या बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम यूज़ नहीं करते, तो वो भी हम गाड़ी में ज़बरदस्ती कैरी करते हैं। तो अननेसेसरी वेट जो है वो हम गाड़ी में ना रखें, उतना ही वेट कैरी करें जितनी हमें जिसकी ज़रूरत है। अननेसेसरी वेट को हम कैरी ना करें तो भी ये गाड़ी के लिए जो वो बेटर रहेगा। तीसरा, जब भी आपकी गाड़ी अगर रेड लाइट पे खड़ी है, देखिए अब यहाँ पर क्या है, brezza की अगर मैं बात करूँ तो brezza में एक, एक एडवांटेज है कि आइडल इंजन ऑफ ऑन उनका। तो अगर आपकी गाड़ी रेड लाइट पे खड़ी है, कई बार जाम में फंसी है, तो गाड़ी ऑटोमेटिकली जो है वो ऑफ हो जाती है, इंजन जो इसका आइडल ऑफ हो जाता है। लेकिन सब जिन लोगों के पास ये हाइब्रिड वाला सिस्टम नहीं है, तो अगर गाड़ी रेड लाइट पे खड़ी है, दो मिनट से ज़्यादा का टाइम है, तो वो गाड़ी के इंजन जो है वो ऑफ कर दें, ताकि वहाँ पर जो इंजन की वेस्टेज है, वो पेट्रोल की जो वेस्टेज है वो ना हो, आपकी गाड़ी की जो माइलेज है वो सही रहे। चौथा पॉइंट अगर मैं बात करूँ, चौथे पॉइंट की, the fourth point is what कि हम गाड़ी को जब भी आइडल खड़ी करते हैं तो कोशिश ये करें कि अननेसेसरी जो है वो गाड़ी में ऑन ना रहे, आप उसको इग्निशन जो है उसका ऑफ कर दें, ताकि अननेसेसरी जो है वो पेट्रोल जो है आपका वेस्ट ना हो। वहाँ पर भी क्या होता है, गाड़ी की माइलेज पे इम्पैक्ट आता है। जब गाड़ी जो है आपकी आइडल खड़ी रहेगी तो और गाड़ी आप चला नहीं रहे और आपने आइडल खड़ी है और आप बातें कर रहे हैं। कई बार देखिएगा, कई लोगों को मैंने देखा है वो फ़ोन पे बातें करते हैं, गाड़ी लगा लेते हैं साइड पे, तो फ़ोन पे बातें करते रहते हैं, वो इग्निशन ऑफ नहीं करते। तो इस चीज़ का भी देखिए आप खास ध्यान रखेंगे तो उससे भी गाड़ी की माइलेज में जो है वो फ़र्क पड़ेगा। पांचवा पॉइंट जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हमने मैंने कई बार देखा है कि लोग गाड़ी स्टार्ट करते हैं और सीधा पंजा दबाते हैं, रेस का पंजा दबाते हैं, फुर करके लेने की कोशिश करते हैं। तो साहब जब आप बहुत ज़्यादा रेस में प्रेशर डालेंगे, एकदम ऑल ऑफ सडन रेस को रेस को आप बढ़ाएंगे या ऑल ऑफ सडन आप ब्रेकिंग बार बार यूज़ करेंगे और बार बार एकदम रेस बढ़ाएंगे, तो उससे आपकी गाड़ी की जो माइलेज है वो तो ड्रॉप करेगी ही करेगी। साथ साथ उसकी वजह से आपके गाड़ी के इंजन में भी जो है वो फ़र्क पड़ेगा। अगर हम अननेसेसरी जो है वो रेस को बढ़ाते जा रहे हैं, बैठे रेस दे रहे हैं, आपको पता है कि मुझे यहाँ यहाँ तक जाना है, तो आपने गाड़ी स्टार्ट की और एकदम रेस जो है वो उसकी बढ़ा दी, और फिर उसके बाद एकदम बिल्कुल कई लोग आप देखिएगा, नोट कीजिएगा, कई बार रेड लाइट आती है उसके एकदम पास जाके लोग जो है वो ब्रेक लगाते हैं। तो आप थोड़ा सा इस चीज़ को ध्यान रखिए कि मुझे गाड़ी की जो स्पीड देनी है वो ऑल ऑफ सडन जो है एकदम रेस नहीं बढ़ानी है, स्टेडली बढ़ाइए, मतलब आराम आराम से थोड़ी गाड़ी की रेस बढ़ाइए।
और कोशिश करें कि जब भी आप गाड़ी चलाएँ तो बार बार रेस जो है वो ऊपर नीचे ना करें। कोशिश ये करें कि गाड़ी की जो रेस है वो एक थोड़ी कांस्टेंट रहे। ऐसा ना हो कि एकदम आपने तीस पे लाया, एकदम रेस दबा के साठ, सत्तर, अस्सी पे ले गई, तो उससे गाड़ी की माइलेज पे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, आपकी माइलेज जो है वो ड्रॉप करेगी। मैं आपको उसका एक एग्जांपल देके समझा सकता हूँ कि अगर आपके पास करंट जो जिसमें आपकी एवरेज आती है, आप चेक कर लीजिएगा, जब भी आप एकदम रेस दबाएंगे, पंजा दबाएंगे रेस पे, आप चेक कीजिएगा, अगर आपकी लाइव माइलेज जो है वो तीस के करीब दिखा रही है तो सीधा करते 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 नौ पे आ जाती है। ये मैंने खुद देखा है। अगर आप रेस दबाते हैं तो आपकी माइलेज जो है वो ड्रॉप करती है, आप चेक भी कर सकते हैं, नौ दस की रेंज में आ जाती है। लेकिन the moment आप हल्का सा अपना पंजा छोड़ते हैं रेस से, तो आपकी गाड़ी की जो माइलेज लाइव माइलेज आती है वो सीधा पच्चीस, तीस, पैंतीस पहुंच जाती है। तो इसका मतलब स्पष्ट एग्जाम्पल से ये पता लग जाता है कि गाड़ी की जो माइलेज है वो आपकी इस चीज़ पे भी बहुत डिपेंड करती है कि आप अपनी गाड़ी की रेस और ब्रेक और क्लच का कितना यूज़ कर रहे हैं और कितनी फ्रिक्वेंटली आप उसको यूज़ करते हैं। मैं इसमें एक चीज़ और यहाँ पर मेंशन करना चाहूँगा, ठीक है, क्लच का आपको यूज़ करना पड़े वहाँ कीजिए जहाँ आपको जरूरत हो। कई लोग अननेसेसरी जो है वो भी क्लच को बहुत यूज़ करते हैं, उससे भी गाड़ी की माइलेज में बहुत खासा फ़र्क पड़ता है। तो इस चीज़ का आप खास तौर पर ध्यान रखिए कि गाड़ी की माइलेज आपके अपने हाथ में है। जितनी गाड़ी की, देखिए अब ये जो गाड़ी क्लेम करती हैं बीस इक्कीस की क्लेम करती हैं, तो बीस इक्कीस की क्लेम करती हैं तो कभी भी बीस इक्कीस की एवरेज ऑन जनरल ड्राइविंग पे नहीं आ सकती, because उनकी यार ये माइलेज होती है तो उसमें बहुत सारी चीज़ें जो होती हैं वो कंसिडर करते हैं कि गाड़ी का प्रेशर, टायर प्रेशर मॉनिटर है, सवारी जो है वो एक ही बैठी है, रोड एकदम स्मूथ है। लेकिन मैं ये मानता हूँ कि जिस हिसाब से मैं, हम भी Brezza चला रहे हैं तो जिस हिसाब से गाड़ी की एवरेज है वो आराम से आपको 16 से 18 के बीच में सिटी में मिल जाती है। और अगर आप हाईवे पे जाते हैं तो हाईवे पे अच्छी खासी एवरेज गाड़ी जो है वो 20 और 22 की निकाल देती है। लेकिन इस चीज़ का खास तौर पे आपको ध्यान रखना है कि आपने गाड़ी की जो भी कंडीशंस हैं, कोशिश ये करें कि जो थोड़ी छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखें, अननेसेसरी रेस मत दबाएं, अननेसेसरी ब्रेक मत लगाएं। रेस दबाने का मतलब ये नहीं कि एकदम गाड़ी को गाड़ी ऑन की और भगा दी, थोड़ा थोड़ा आराम से गाड़ी को कॉन्स्टेंट जो है वो चलाएं। एक चीज़ मैं यहाँ पर बहुत यूज़ करना चाहता हूँ कि जब भी आप गाड़ी स्टार्ट करते हैं, सुबह क्या टाइम होता है, तो उस टाइम क्या होता है, आपका जो इंजन होता है वो ठंडा होता है। तो सब आपने गाड़ी को जब स्टार्ट की है तो मैं आपसे एक ही जो है वो दरख्वास्त करना चाहूँगा कि उस टाइम जब आप गाड़ी सुबह स्टार्ट करते हैं, आप माना कि कई लोग बहुत जल्दी में होते हैं, ऑफिस जाने की जल्दी में होते हैं, तो वो क्या करते हैं, एकदम रेस को दबा के फटाफट भगाते हैं अस्सी नब्बे की स्पीड पे। तो साहब आप एक बात इसको समझ लीजिए कि जब आपकी गाड़ी का इंजन ठंडा है तब आपने जब गाड़ी चलानी है तो कोशिश ये कीजिए कि कम से कम दो मिनट के करीब जो है वो गाड़ी में रेस जो है वो एकदम मत बढ़ाइए, आस्ते आस्ते जो है वो रेस को बढ़ाइए, ताकि आपकी जो जितने भी इंजन्स के अंदर जो है वो ऑयल्स वगैरह होते हैं वो सेटल हो जाएं। उसके बाद आप अपनी आप रेस को है जो है वो बहुत बढ़ा सकते हैं, जो भी करना चाहें वो आपकी इच्छा है वो कर सकते हैं। लेकिन मेरी आपसे एक ही दरख्वास्त है, जब गाड़ी स्टार्ट करते हैं मॉर्निंग के टाइम पे स्पेशली, तो उस टाइम गाड़ी में एकदम रेस को मत बढ़ाएं। बाकी आप छोटी छोटी बातों का ध्यान रखें तो आपकी गाड़ी की जो माइलेज है वो ऑटोमेटिकली जो है वो बहुत बढ़िया आ जाएगी। I hope दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। फिर से मेरा सभी लोगों को हाथ जोड़ के राधे राधे और कमेंट में आप लोग राधे राधे लिखते रहिएगा। राधे राधे।